Hello friends, my name is Vijay. ये हमारा एट्थ ट्यूटोरियल है Django का, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, अपने मॉड्यूल्स में कुछ डाटा को ऐड करेंगे। देखिए हमने दो मॉड्यूल्स बनाए थे, एक मूवी नेम से और दूसरा सॉन्ग्स नेम से। इस मॉड्यूल्स में हम अपने डाटा को ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या आएंगे, डाटाबेस के एपीआई में आएंगे। तो उसके लिए एक कमांड लिखते हैं, हम लिखेंगे Python, लिखेंगे मैनेज, फिर लिखेंगे डॉट पी वाई और फिर लिखेंगे शेल। ये क्या करेगा, आपका डाटाबेस के एपीआई में आपको पहुंचा देगा। अब हम क्या कर सकते हैं, अपने डाटाबेस के साथ छेड़खानी कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो मॉड्यूल्स हैं इनको इंपोर्ट करेंगे। तो इंपोर्ट करने के लिए सबसे पहले लिखेंगे फ्रॉम और फिर लिखेंगे अपनी ऐप का नेम जो कि है मूवी वन, फिर डॉट लगाएंगे और क्या इंपोर्ट करना है, मॉड्यूल्स को इंपोर्ट करना है। तो यहाँ पर लिखेंगे मॉड्यूल्स, फिर लिखेंगे इंपोर्ट, और इंपोर्ट क्या करना है, कौन से मॉड्यूल्स करने हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले हमारा मॉड्यूल्स क्या बनाया था हमने, हमने बनाया था मूवी, तो मूवी को इंपोर्ट करेंगे इस तरीके से, कॉमा लगाएंगे और सॉन्ग्स को इंपोर्ट करेंगे। दोनों जो हमारे मॉड्यूल्स हैं उन दोनों को इंपोर्ट कर लेंगे। देखिए सॉन्ग और मूवीज़ को इंपोर्ट करेंगे इस तरीके से, एंटर दबाएंगे तो देखिए इंपोर्ट हो गए दोनों। अब हमें क्या करना है, अब हम चेक करते हैं इसमें कौन कौन सा डाटा है। तो देखिए उसके लिए हम लोग यहाँ पर सबसे पहले मूवीज़ में चेक करते हैं। तो यहाँ पर लिखते हैं मूवी, फिर लिखते हैं डॉट, फिर लिखते हैं ऑब्जेक्ट्स इस तरीके से, फिर लिखेंगे डॉट लगा के ऑल इस तरीके से, एंटर दबाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको सिर्फ एक सिंपल स्क्वायर ब्रेसेस दिखा रहा है। इसका मतलब यह है कि इसके अंदर कोई भी डाटा अभी ऐड नहीं किया गया है। तो देखिए डाटा ऐड करने के लिए आप लोग क्या करेंगे, कोई भी वेरिएबल का नेम देख लीजिए, ए बी सी डी जो भी आप देना चाहें, मैं दे रहा हूँ ए, फिर लिखते हैं इज इक्वल टू और फिर आप लिखेंगे अपने ऑब्जेक्ट का नेम, ऑब्जेक्ट का नेम है मूवी। इस तरीके से हमने लिखा मूवी और इसके अंदर सबसे पहला हमारा कॉलम क्या है, सबसे पहला कॉलम है हमारा एक्टर। तो देखिए इसके अंदर हम लोग लिखेंगे सबसे पहले एक्टर, और एक्टर को हम लोग क्या देंगे, वैल्यू देंगे। तो इसके लिखेंगे इज इक्वल टू और डबल कोलन में लिखेंगे। डबल कोलन में आप जो भी नेम लिखेंगे वो आपका एक्टर का नेम हो जाएगा। मैं लिख रहा हूँ विजय, और उसके बाद फिर हम क्या लगाएंगे, कॉमा लगाएंगे और दूसरा एट्रीब्यूट क्या है, एक्टर की मूवी। तो यहाँ पर लिखेंगे एक्टर और फिर अंडरस्कोर मूवी और फिर यहाँ पर लिखेंगे is equal to double quotations में मूवी का नेम। इस तरह से हमने मूवी का कुछ नेम दे दिया है। और देखिए फिर लगाते हैं कॉमा और फिर हमें क्या देना है, फिर हमें एक और एट्रीब्यूट देना है, हमें देना है जॉनर। तो यहाँ पर लिखते हैं genre is equal to double quotations में लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए आप लिख सकते हैं ए बी सी डी, ये हमारा जॉनर दे दिया हमने। फिर कॉमा लगाएंगे और फिर देखिए हमारा लास्ट में है मूवी अंडरस्कोर लोगो। और इसमें देखिए इस लोगो में आप डबल कोटेशन डबल कोटेशंस के अंदर क्या कर सकते हैं, या फिर आपके अंदर आपके पास कोई मूवी है या फिर कोई इमेज है तो उसका आप यहाँ से इंटरनेट से कोई लिंक दे सकते हैं। जैसे S T P P W W YouTube dot com में कोई इमेज होगी तो उसका आप यहाँ से लिंक दे देंगे। अगर इसके अंदर लिंक देंगे तो वो भी आपका स्टोर हो जाएगा, वो लिंक आपका डॉट पी एन जी नेम से इस तरह से स्टोर हो जाएगा। तो इसके अंदर कुछ भी डाल सकते हैं। देखिए अभी हम कोई मैं इमेज नहीं डालना चाहता क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे पास कोई कंपनी केस कर दे कि उनकी इमेज मैंने यूज़ कर ली, इसलिए आप यहाँ पर कोई भी इमेज जो आपके इंटरनेट में अवेलेबल हो वो यहाँ पर उसका लिंक आप दे सकते हैं। तो देखिए उसके बाद हमने ये कर लिया। अब देखिए एंटर दबाते हैं इस तरीके से। अब हम चेक करेंगे कि हमारे उसमें डाटा कौन कौन सा सेव हुआ। तो सबसे पहले लिखेंगे ए डॉट और हमें क्या सेव करना है, सेव करना है इसे, तो लिखते हैं सेव, लिखेंगे इस तरीके से, तो ये सेव हो जाएगा। और फिर हम देखेंगे ए डॉट, इस तरह से अगर मैं लिखूँ एक्टर, तो देखिए ये हमें क्या करेगा, एक्टर का नेम देगा। एक्टर का नेम इसने दे दिया हमें विजय। और दूसरी चीज ए डॉट, अगर मैं यहाँ पर देखिए लिखूँ एक्टर और अंडरस्कोर मूवी, तो देखिए क्या करेगा, ये हमें एक्टर की मूवी इसने दे दी जो हमने डाटाबेस में सेव किया था। और मैंने आपको चीज, एक और चीज़ बनाई थी कि वहाँ पर एक और चीज़ होती है, एक और कॉलम होता है आईडी के नेम से, जिसे हम प्राइमरी की भी कहते हैं। तो देखिए उसे चेक करने के लिए ये लिखेंगे ए डॉट आई डी इस तरीके से, तो ये इसने दिया वन, क्योंकि ये हमने पहली बार डाला है तो ये इसको मिल गया वन। और इस तरह से आप एक और तरीके डाल सकते हैं ए डॉट पी के, इसका मतलब है पी के मतलब प्राइमरी की, तो इसको भी एंटर दबाएंगे तो ये भी वन दे रहा है, आई डी और पी के। आप आई डी भी लिख सकते हैं और पी के भी लिख सकते हैं, जो भी आप चाहें वो आप लिख सकते हैं। और देखिए एक और तरीका क्या है अपने डाटाबेस में वैल्यूज़ को ऐड करने का। तो देखिए सबसे पहले एक वेरिएबल ले लेते हैं, मैं वेरिएबल ले लेता हूँ बी इज इक्वल टू, ऐसे लिखेंगे मूवी, कैपिटल में मूवी लिखेंगे M O V I E movie, इस तरीके से लिखा तो देखिए बी में मूवी सेव हो गई। फिर लिखेंगे मूवी डॉट, यहाँ पर लिखेंगे एक्टर, इस तरह से लिखा actor is equal to double quotations के अंदर एक्टर का नेम लिखते हैं, मैंने लिखा अजय, तो ये क्या हो गया, हमारे जो एक्टर में अजय सेव हो गया। अब देखिए एक और चीज़ बी डॉट इस तरह से लिखते हैं, दूसरी दूसरा हमारा क्या है एक्टर अंडरस्कोर मूवी, इस तरह से एक्टर स्कोर मूवी, मूवी का नेम देते हैं डबल अंडरस्कोर में, तो हम देते हैं रन, हमने एक मूवी का नेम दे दिया। और थर्ड चीज़ हमें क्या देना है, जॉनर देना है, तो लिखेंगे बी डॉट जॉनर इस तरीके से लिखा इज इक्वल टू डबल, देखिए फिर लिखेंगे हम डबल कोटेशन में जॉनर दे देंगे, तो हम देते हैं एम पी या फिर एक्शन, इस तरह से एक्शन मूवी का नेम दे दिया हमने। और फिर हम देंगे B dot movie underscore logo, लोगो, मूवी का लोगो देंगे डबल कोटेशंस के अंदर। इस तरह से नेम लिख लेते हैं। आप कोई भी इंटरनेट से इमेज लेके उसका लिंक दे सकते हैं। देखिए एंटर दबाएंगे तो इस तरह से भी आप अपने क्या बोलते हैं सेव कर सकते हैं अपने डाटा को। तो देखिए चेक करते हैं, बी डॉट अगर मैं सिर्फ एक्टर लिखूं, एंटर दबाएंगे तो इसने मुझे दे दिया अजय। तो ये दो तरीके मैंने आपको बताए क्या बोलते हैं अपने डाटा को सेव करने के लिए। पहला तरीका तो ये है कि आप डायरेक्ट यहाँ पर जैसे जाके लिखें A is equal to movie, फिर अपने एट्रीब्यूट का नेम, अपने कॉलम्स का नेम एक्टर, फिर उसकी वैल्यू दे सकते हैं इस तरीके से। देखिए सबसे पहले हमने क्या किया, कॉलम का नेम दिया है, फिर उसमें एक वैल्यू डाली है। और दूसरा तरीका यह है कि आप अपने वेरिएबल से एक्सेस कर सकते हैं, जैसे बी डॉट एक्टर जो हमारा कॉलम था उसे हमने एक्सेस किया, उसमें वैल्यू डाली B. Thank you for watching this video, please subscribe.